एजास खान संग लव स्टोरी पर बोली पवित्र पुनिया जो हमारे बीच है बहुत खूप सूरत है अपने लेटस इंटर्विव में पवित्रा ने अपने और एजाज के प्यार के बारे में बात की उन्होंने कहा कि हो सकता है कि लोगों को उनके प्यार पर इसलिए शक हो क्योंकि टीवी पर पवित्रा और एजाज के बीच में लव हीट का रिष्टा देखने को मिला है जब कोई सेलबिटी बिग बोस की घर में या नेशनल टेलिविजन अपने प्यार का एलान करता है बोस के घर में पवित्रा के लिए अपने प्यार का इजहार किया था और पवित्रा ने घर में सिर्कत करके उनको अपनी फिलिंग्स के बारे में बताया था पवित्रा का कहना है कि हमारे बीच में जो है वो असली है अपने latest interview में पवित्रा ने अपने और एजास के प्यार के बारे में बात की है उन्होंने कहा है कि हो सकता है लोगों को उनके प्यार पर इसलिए शक हो क्योंकि टीवी पर पवित्रा और एजास के बीच में लव हेट का रिष्टा देखने को मिला है उन्होंने का हमारी feelings असली है हमारे भी जो भी है वो असली है ऐसा कुछ national TV पर कहने के लिए हिम्मत चाहिए होती है हम जब reality show में थे ये तब भी लकली नहीं था मेरे दोस्तों ने भी मुझे फूचा है कि क्या ये सच है मैं बता दूँ कि कोई भी ऐसा कुछ footage के लिए नहीं करता है उन्होंने आगे कहा कोई भी publicity के लिए अपनी personal image को खराब नहीं करेगा हम इस समय एक दूसरे के बारे में पक्का इरादा रखते हैं हम इस रिष्टे को दीरे दीरे आगे लेका जाएंगे जब हम एक महीने के लिए एक दूसरे से दूर थे तब हमें समझाया कि हमारे बीच क्या है हमारी फीलिंग्स नहीं बदली हम एक दूसरे की care करते थे लेकिन अलग होने के बाद समझाया कि ये है प्यार है पवित्रा ने मुस्कुराते हुए कहा future तो unpredictable है हम सिर्फ निन्य लेकर आज में जी सकते हैं पहले हमारे नजदी किया महसूस हुई और अब हम प्यार में है प्यार तब होता है जब कोई आपके साथ रहे और आपका साथ दे उमीद है कि हम जल्द अच्छी घबर देंगे प्यार बहुत खूपसूरत फीलिंग है मुझे उनका औरा उनकी personality और उनके जिग्यापन्त में प्यार है पवित्रा ने बताया कि आज एजास खान के भाई से मिल चुके हूँ और एजास भी इनके भाई से मिल चुके हैं हाला कि एक्टरस का मानना है कि ये बहुत ही जल्दी हो रहा है उन्होंने कहा भाई बहन और कलिक से मिलना ठीक है क्योंकि वे दोस्तों जैसे होते हैं मैं काफी शर्मिन्दा हूँ मैं काफी शर्मीली हूँ मैं उनके पिता से मिलना चाहती हूँ लेकिन अभी जो हमारे बीच है वो बहुत नया है जब पवित्रा से उनके अतीत और होटल मालिक सुमित महेश्वरी ने उनके पिता होने के दावे के बारे में पूछा गया तो पवित्रा ने कहा मैं अपने अतीत के बारे में बात नहीं करना चाहती हूँ मैं सिर्फ आज पर फोकस करना चाहती हूँ धन्यवाद दोस्तो मुझे लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं आपको ये स्टोरी कैसे लगी